आइए, आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर दीपक Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्त तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ। हमारे यहाँ दो हॉस्पिटल है। एक हॉस्पिटल है जहाँ हम रिश्तेदारों के साथ में पेशेंट लोगों को भर्ती करते हैं। दूसरा हॉस्पिटल है जहाँ रिश्तेदारों के अलावा लोगों को भर्ती करते हैं। सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और व्यसन मुक्त भारत यह हमारा संकल्प है। कभी पेरेंट्स हमारे पास में बच्चों को लेके आते हैं कि जिनको इनकॉन्टिनेंस ऑफ स्टूल्स होता है, मतलब कहीं भी लैट्रिन करने की आदत या शिकायत। तो ये बच्चे जो हैं, इनकी उम्र या कोई बच्चे की उम्र यदि चार साल से बड़ी है, ज़्यादा है, और वो एक महीने में कम से कम एक बार और ऐसे लगातार तीन महीने कहीं भी लैट्रिन कर देता है, स्टूल्स पास करता है, टट्टी कर देता है, संडास कर देता है, तो ये Encopresis की बीमारी हो सकती है। ये बीमारी में बच्चों को बाकी कोई शारीरिक बीमारी नहीं होना चाहिए, कोई भी शारीरिक बीमारी नहीं होना चाहिए, जैसे फिट्स वगैरह आ रहे हैं या और कोई बीमारी है जिसकी वजह से, या डायरिया हो चुका है और उसके वजह से वो कर रहा है, वो बीमारी नहीं होना चाहिए। और कोई बीमारी नहीं होने के बावजूद भी वो कोई भी ऐसी संडास कर देता है तो फिर वो Encopresis की बीमारी है। अब इसमें यह देखना है कि उसका इलाज कैसा करें। इसके लिए पनिशमेंट तो बिल्कुल देना ही नहीं है। बच्चों को पहले गिल्टी लगता है तो उसका गिल्ट निकालना, उसकी anxiety है तो anxiety निकालना, उसको depression तो depression का इलाज करना, स्पेशली माँ बाप का इलाज करना कि उनको काउंसलिंग करके भाई बच्चों को प्रेशर ना लाए, stress ना लाए बच्चे के ऊपर, और उसको ऑपरेंट कंडीशनिंग से उसका इलाज होता है। स्टार चार्ट, स्टार देखिए उसका एक चार्ट तैयार करते हैं, हम दीवार के ऊपर लगाते हैं। फिर यदि Encopresis के साथ में कॉन्स्टिपेशन है तो उसके लिए फिर दवाई देना जरूरी है कि लैक्सेटिव्स देंगे। इन Encopresis के साथ में डायरिया है तो फिर उसके लिए कॉन्स्टिपेशन की दवा देना जरूरी होगा, मतलब वो हिसाब से उसको दवा देनी पड़ती है। और फिर anxiety रिड्यूसिंग ड्रग्स है, और मेनली बच्चों को काउंसलिंग और पेरेंट्स को काउंसलिंग, ये करने के बाद में काफ़ी लोग अच्छे हो जाते हैं। अप्रॉक्सीमेटली एक से डेढ़ टक्का बच्चों को ये बीमारी दिखाई देती है Encopresis की, और इसमें ज़्यादातर पेरेंट्स का ही इलाज करना ज़रूरी है, जिसमें पेरेंट्स ने ना बच्चों को गिल्टी साबित करना या उनको पनिशमेंट देना, उनको धौंस देना या stress देना, ऐसा नहीं करके उसको पेरेंट्स को रिलैक्स करना है ताकि वो बच्चों को रिलैक्स करेंगे और उसका बॉयल कंट्रोल लाएंगे। क्योंकि इनवॉलेंट्रीली मतलब बिना समझे या समझ कर भी बच्चा ये हरकतें कर सकता है, और वो यदि कहीं भी ऐसी लैट्रिन पास करता है और महीने में कम से कम एक बार ऐसे तीन महीने तक, तो ये Encopresis की बीमारी है, उसका इलाज जैसा मैंने बोला ऐसा करना जरूरी है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thank you very much.